जंजन की आवाज येन भारत में आपका बहुती स्वागत है और मैं शिखा स्ट्रया फिर से एक बार पंकज मिश्रा के एडी के अपडेट जो है इसको लेकर मैं आपके सामने आजिर हूँ हमने कल आपको रात में एक अपडेट दिया था कि पंकज मिश्रा को गिरफ़तार कर लिया गया है जी हाँ सहयोगी से कि में हमें कोतवाली थाना में मौझूद हूँ इसी कोतवाली थाना में पंकज मिश्रा को लाया गया जहां पर ऐसा कहा जा रहा था कि मेडिकल चेक अभी तक नहीं हुआ है और जब वो यहां लाये गए तो अकल हमने आपको विजों के माधम से भी दिखाया था कि जब वो ED ऑफेस बुशे थे तो बड़े खुश और बहुत इसमाई के साथ और मीडिया को हाथ पिला के अभिनन्न भी दिया था लेकिन निकलते से उनका चेहरा बहुत ही उत्रा हुआ था और खासकर जब वो पोतवाली था ना पहुझे तब तो पूछिए बाद तब तो उनका चेहरा बागे में पुरा सूप चुका था तो कहीं ने कहीं ED को चुनोती देना का परिनाम क्या होता है यह शायद पंकच मिष्णा बहुत अच्छे से समझ गया होंगे बताते चले पंकच मिष्णा सीम हेवन सोरेन के विधायक प्रतिनी दी है जिसपर हलका समय संदे है जैसे हमने बताए कि बहुत सारे वेवसाई थे बच्चू यादव होगे ललु यादव होगे इस तरह कि इन्फॉर्मिशन दिया जाते हैं कि हम आपको गिरफतार करने वाले हैं जियां सिर्फ एक दिन साथ साथ घंटे की पूस्ताश में ही सारा बात क्लियर हो गया एडी ने फॉरण गिरफतार कर लिया तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि एडी के पास लगता है आप कुछ जाचन करने के लिए नहीं बचा होगा इडी के पास अब कुछ संदेख करने के लिए नहीं बचा होगा कि पंकज मिश्रा इन सभी में मनी लॉंटन केस जो है साहिब गंश में उसमें वो इन्वाल थे और यही यह सारा काम करवा रहे थे यह बहुत बड़े आरूपी साबित होंग क्या कुछ निकल के आएगा वो हम आपको बताएंगे लेकिन अभी के बहुत बड़ी खपर इसलिए आरी क्योंकि एक तो यह सीम हेमन सोरेंट के विधायक प्रती नहीं दिया है और दूसरी बात है कि पूझा सिंखल से जो भी चीज निकल के सामने आई थी वो लिंक सीथा पंकज मिश्रा तक गया है देखना बहुत दिल्चस्फ होगा कि पंकज मिश्रा अब यह जो ग्रफतार हो गया जो जाल चागे बढ़ेगा इसमें और क्या कुछ नए नाम और जुड़ते है क्या पता इससे और बड़ी मश्री को पकड़ा जा सके बार बार यह संदे था कि पूजा सिंखल एक बहुत चोटी मश्री इतलाब की यह सारा जो मामला है यह और बड़ा है इससे और बड़ी मश्री पकड़ी जा सकती थी फाइनली एडी ने उस बड़ी मश्री को पकड़ के भी जेल में फाइनली गरफतार करने का काम करी लिया है अब कैसे पूजा वो ह हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें